Welcome to Siddiqui's classes. आज का टॉपिक है हमारा Placenta. तो Placenta क्या होती है? फंक्शन तो हम हर किसी को पता होता है कि उसका फंक्शन क्या होता है, कि मदर में और एम्ब्रियो का कनेक्शन बना के रखती है, लेकिन ये होती क्या है आज ये जानेंगे हम। Placenta, chorionic villi, the finger like projection form trophoblast and the uterine tissue become interdigitated to form structural and functional unit called placenta. Chorionic villi ये Placenta में ही एक पार्ट होता है, उसका नाम है। ये क्या करता है chorionic villi? Finger like projection होता है उसमें, मतलब जैसे इस तरह ये मूव चलता रहता है। जो यूटेरिन के टिश्यू होते हैं वो किस में बदल जाते हैं, जुड़े रहते हैं एक दूसरे से, इस तरह के टिश्यू बना के रखते हैं। जो टिश्यू आपस में जुड़ के एक स्ट्रक्चर बनाते हैं, उस स्ट्रक्चर का नाम हमने Placenta दिया है। Form structural and functional unit called placenta. Placenta is connected to the embryo by umbilical cord. जो Placenta जब एम्ब्रियो से कनेक्टेड होती है किस कॉर्ड के द्वारा होती है? Umbilical cord. ये पढ़ लिया हमने Placenta. अब इसके फंक्शन देखेंगे, काम क्या क्या होता है। वैसे मोस्टली सबको ही पता होता है, लेकिन थोड़ा इंग्लिश में किस तरह लिखे वो ये तरीका देखेंगे हम। Placenta help in supply of oxygen, nutrients, hormone to the embryo and the removal of carbon dioxide. Help करती है ऑक्सीजन सप्लाई करने में मदर की बॉडी से और मदर की बॉडी से न्यूट्रिशन में, और कुछ हार्मोन भी होते हैं जो Placenta उसे सप्लाई करती है। एंड रिमूवल, सप्लाई भी करती है और रिमूवल भी करती है। अब जो हमारा एम्ब्रियो है उसका जो भी रिमूवल होगी चीज़ें, जैसे गैस हुई हमारी, जो जो सांस वो छोड़ेगा वो सांस हुई, या फिर कोई excretory material produce by embryo. जो एक्सक्रेटरी मटेरियल सबका ही होता है कि बॉडी में कुछ हमने खाया और फिर जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो भी निकलना होता है। लेकिन क्या होता है एम्ब्रियो में, एम्ब्रियो में वो जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो बेबी के यहाँ पे पेट में से ऐसे Placenta जाती है, वो पेट से ही निकल जाता है। Placenta सिक्रेट करती है ये हार्मोन जो इस एच जी सी और H P L, estrogen, progesterone, E T C. मतलब Placenta बहुत ही सारे हमारे हार्मोन सिक्रेट करती है जो एम्ब्रियो को चाहते हैं, चाहिए।
Increase level of hormone like prolactin and thyroxine. जब इंक्रीज होता है हमारा जो प्रोलैक्टिन और थायरोक्सिन जब जब बढ़ता है, हेल्प इन फीटल ग्रोथ। तो इसमें क्या होती है, जो हमारा ये एम्ब्रियो है, इसको यहाँ पे फीटल भी बोल रहे हैं, तो उसकी ग्रोथ होती है। Also maintenance maintenance of pregnancy, और प्रेगनेंसी को वो बनाए रखा है, मेंटेन बैलेंस बनाकर रखते हैं क्या, प्रोलैक्टिन और थायरोक्सिन दोनों ही हार्मोन।